भोजपुरी स्टार दिनेश लाल यादव नहीं किसी बॉलीवुड स्टार से कम, करोड़ों में करते हैं कमाई। नमस्कार, मैं हूं संगीता और आपका 108 United news channel lead India में स्वागत है। सुपरस्टार दिनेश लाल यादव यानी निरहुआ भोजपुरी इंडस्ट्री के वो स्टार है जिन्हें सब पसंद करते हैं, लेकिन यहाँ तक इस मुकाम तक पहुँचने के लिए उन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया है। भोजपुरी स्टार दिनेश लाल यादव यानी निरहुआ को आज सब जानते हैं। निरहुआ ने एक से बढ़कर एक सुपरहिट भोजपुरी फिल्में दी हैं। निरहुआ की फैन फॉलोइंग इतनी ज़बरदस्त है कि उनकी फिल्में रिलीज़ होते ही थिएटर हाउसफुल हो जाते हैं। फैंस निरहुआ की एक झलक देखने के लिए बेताब रहते हैं। उनके गाने भी रिलीज़ होते ही हिट हो जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि निरहुआ आज जिस मुकाम पर पहुंचे हैं, उन्होंने इसके लिए बहुत स्ट्रगल किया है और उनकी मेहनत का ही ये नतीजा है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एक्टर्स में से एक है। नेटवर्थ देखो की रिपोर्ट के मुताबिक दिनेश लाल यादव की नेटवर्थ 6 करोड़ है। उनका सोर्स ऑफ इनकम एक्टिंग ही है। वह एक फिल्म के लिए 40 लाख रुपए लेते हैं। स्टार्स अनफोल्डेड ने लोकसभा इलेक्शन के दौरान भरे गए एफिडेविट से जानकारी दी है कि निरहुआ के पास गोरखपुर में घर है जो 45 लाख का है। Mumbai में अंधेरी वेस्ट में 3 करोड़ का फ्लैट है। गाजीपुर में 1 करोड़ और 15 लाख की ज़मीन है। अगर हम गाड़ियों की बात करें तो निरहुआ के पास रेंज रोवर और फॉर्च्यूनर्स गाड़ी है। वैसे निरहुआ को ज़्यादा गाड़ियों का शौक नहीं है। बता दें कि निरहुआ एक्टर होने के अलावा सिंगर, प्रोड्यूसर और नेता भी है। निरहुआ का अपना प्रोडक्शन हाउस भी है, निरहुआ एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के नाम से। करियर की बात करें तो निरहुआ ने साल 2006 में रिलीज हुई फिल्म चलत मुसाफिर मोह लिया रे से भोजपुरी इंडस्ट्री में कदम रखा। इस फिल्म ने उन्हें कुछ खास सफलता नहीं हुई। इसके दो साल बाद निरहुआ फिर फिल्म इंडस्ट्री में निरहुआ रिक्शावाला में नजर आए और इस फिल्म से निरहुआ को काफ़ी हद तक सफलता मिली। इसके बाद निरहुआ ने एक के बाद एक कई हिट फिल्में दी। शुरू में निरहुआ और भोजपुरी एक्टर्स पाखी हेगड़े की जोड़ी ने फिल्मों में खूब धमाल मचाया। दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री फैंस को बहुत पसंद आने लगी। इसके बाद 2014 में निरहुआ और आम्रपाली दुबे ने साथ में काम किया। ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई और इसके बाद आम्रपाली और निरहुआ ने एक के बाद एक कई फिल्मों में साथ काम किया। दोनों की जोड़ी तब से लेकर अब तक भोजपुरी इंडस्ट्री की बेस्ट ऑन स्क्रीन जोड़ी मानी जाती है। वैसे आम्रपाली और निरहुआ की ऑफ स्क्रीन केमिस्ट्री भी काफ़ी अच्छी है। दोनों एक साथ खूब फोटोज़ और वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर करते रहते हैं।